हेलो फ्रेंड्स, आपका हमारे चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। एक दिन मंजू किचन में खाना बना रही थी, तभी उसकी सास आई और उसको एक तमाचा जड़ दिया। तुम, मंजू ने कहा, माँ जी मैं आपको खाना दे दिया है, आपका हर काम कर दिया है, आप तो खाना भी खा ली हैं, फिर भी आपने ये थप्पड़ क्यों मारा? तभी उसकी सास रीमा बोलती है कि तुम मुझे खाने पीने का हिसाब लेगी, तू मुझे सिखाएगी कि मुझे कब खाना चाहिए और कब नहीं खाना चाहिए। रीमा अपनी बहू से काफ़ी रूडली व्यवहार करती थी और रीमा अपनी बहू से इस समय लड़ाइयाँ करने लगी। तभी इतने में रीमा का बेटा रमेश वहाँ पर आ जाता है और रमेश सब कुछ अपने आँखों से देख लेता है। रमेश की आंखें फटी की फटी रह जाती है, क्योंकि जैसे रीमा अपनी बहू से बातें करती थी और जिस तरह से रीमा अपनी बहू को थप्पड़ लगाया था, रमेश को विश्वास नहीं था, नहीं हो रहा था कि मेरी माँ ऐसा भी कर सकती है। मंजू काफ़ी सुलझी हुई लड़की थी। मंजू एक बहुत ही अच्छे घर की लड़की थी, लेकिन उसकी सास उसकी कदर करना नहीं जानती थी। उसको जब इच्छा करे मारती थी, जब इच्छा करे घर से भगाती थी, जब इच्छा करे उसको चोरी लगाती थी। लेकिन मंजू अपने पति से कहती, लेकिन उसका पति इस बात को मानने को तैयार नहीं था कि उसका उसकी उसका जो पति कहता था कि जाने दो, माँ है, माँ बोलती ही है। पति उसका कभी भी मंजू की बातों का भरोसा नहीं करता था। तो मंजू भी क्या करती, मंजू बेचारी करती भी तो क्या करती, उसका पति उसका एक नहीं सुनता। जब उसका पति जब अपनी आंखों से हर चीज़ देख लेता है, तब अपनी पत्नी का साइड लेकर अपनी माँ से जवाब सवाल करने लगता है। इतना में रीमा को कहाँ बर्दाश्त था। रीमा बोली कि तुम मुझसे जवाब सवाल कर रहे हो, अगर तुम्हें इतना ही पड़ी है तो अपनी बीवी को लेकर यहाँ से चले जाओ। इतना सुनने के बाद रमेश बोलता है कि ठीक है माँ, मैं अपनी बीवी को लेकर यहाँ से चला जाऊँगा। रमेश अपनी बीवी को लेता है और वहाँ से चला जाता है। रमेश अपनी पत्नी मंजू को उसके मायके छोड़ देता है और ख़ुद एक दोस्त के घर चला जाता है और मंजू से वादा कर जाता है कि मैं एक महीने में हर चीज़ का व्यवस्था करके तुम्हें यहाँ से ले जाऊँगा। मंजू अपने मायके में रहने लगती है। जो ही तीन से चार दिन होते हैं और मंजू की भाभी को पता चलता है कि ननद जो है अपना गृहस्थी अलग करने वाली है, तो उसके दिमाग में यह बातें घर करने लगती है कि जब मेरी ननद अपना घर गृहस्थी अलग कर सकती है तो मैं क्यों नहीं कर सकती हूँ, मैं इनके बूढ़े माँ बाप और बीमार माँ बाप का सेवा क्यों करूँगी, इनके साथ माँ और बाप का सेवा मैं नहीं कर पाऊँगी। क्योंकि मंजू की माँ काफ़ी बीमार रहती थी और उसके पापा भी बीमार रहते थे। उसकी भाभी के ऊपर बहुत ही काम का दबाव पड़ रहा था, क्योंकि घर में कोई दूसरा काम करने वाला नहीं था। अब मंजू आ गई थी तो थोड़े बहुत काम में हाथ हाथ बटा देती थी अपनी भाभी का। एक दिन जब मंजू का भाई ऑफिस से घर आया तो उसकी भाभी बोलती है कि सुनो जी, मैं यहाँ अब नहीं रहूँगी, आप ऑफिस के बगल में एक किराए का रूम ढूंढ लीजिएगा। तब उसका पति बोलता है कि ऐसा क्यों, क्या हुआ, जब घर है तो किराए के मकान में क्यों रहना। तब उसकी भाभी बोलती है कि जब तुम्हारी बहन अपना गृहस्थी अलग कर सकती है तो मैं क्यों नहीं कर सकती हूँ, मैं तुम्हारे माँ बाप का अब सेवा नहीं करूँगी। इतना सुनने के बाद मंजू बोलती है कि भाभी आपको कभी माँ ने कुछ बोला है या फिर आपको भाई ने कुछ बोला है, या फिर आप जो भी मांगती हैं वह आपको क्या घर में नहीं मिलती है, मेरे घर में क्या आपको इज्जत नहीं मिलती है, आपके सम्मान में कोई कमी होती है? लेकिन मेरे ससुराल में मेरी सास तो मेरे ऊपर हाथ भी उठाती है और उसने मुझे घर से निकाल दिया है, इसलिए हम लोग अपना गृहस्थी अलग कर रहे हैं और आप क्यों कर रही हैं। दोनों ननद और भाभी में काफ़ी तीखी नोक झोंक होने लगती है। तभी अंदर से मंजू की माँ बोलती है कि तुम लोग यहाँ आओ। सब लोग अंदर जाते हैं। तब मंजू की माँ बोलती है कि देखो मैं बीमार हूँ, लेकिन मैं मजबूर नहीं हूँ, जिसको जहाँ जाना है वहाँ जा सकता है। बहू तुम्हें सेवा मेरी नहीं करनी है तो ठीक है, और तुम बेटे के साथ रहना चाहती हो तो तुम बेटे के साथ रह सकती हो, मुझे कोई दिक्कत नहीं है, मैं अपना गुजर बसर कर लूँगी। क्योंकि मंजू के पापा एक अच्छे खासे जॉब करते थे जो कि उनको अच्छी खासी पेंशन मिलती थी। मंजू की माँ बोलती है कि मैं उस पेंशन से अपना और तुम्हारे पापा का खर्चा उठा लूँगी और जो पैसा बचेगा उसमें एक नौकर रखकर अपना सेवा करवा लूँगी, मुझे किसी की कोई ज़रूरत नहीं है। बेटी मैं जानती हूँ कि तुम्हारी सास तुम्हारे साथ बहुत ही बदतमीज़ी और बदसलूकी करती है, क्योंकि तुम्हारा उस घर में कोई इज्जत नहीं है, तुम्हारा उस घर में कोई भी इज्जत नहीं करता है, इसलिए तुम अपना अलग घर बसा रही हो। और बेटा जो भी तुम्हारे पापा के नाम से ज़मीन जायदाद है उस सारे ज़मीन को मैं बेच दूंगी और जो पैसा बचेगा मैं उसको अपने नाम कर लूँगी, उसमें से आधा अपनी बेटी को दे दूँगी और आधा जो पैसा बचेगा उसको मैं वृद्धाश्रम में दान कर दूँगी, क्योंकि जो मेरी सेवा नहीं करेगा उसको एक फूटी कौड़ी नहीं दूँगी। बहू तुम अब अपना घर अलग कर सकती हो और हमारी चिंता बिल्कुल मत करो। इतना सुनने के बाद मंजू की आंखों से आंसू आ रहे थे और वहीं पर उनका बेटा खड़ा था। वह बोलता है, माँ यह क्या बोल रही हो, तुम पैसा दो या ना दो, तुम्हारी जो मर्जी है वह करो, लेकिन मैं तुम्हें कहीं छोड़कर नहीं जाऊंगा और मैं तुम्हारा सेवा अच्छे से करूंगा और ख्याल अच्छे से रखूंगा। जिसको मेरे साथ रहना है वह वह रहेगा, जिसको नहीं रहना है वह नहीं रहेगा, वह यहाँ से चला जाएगा, लेकिन मैं तुम्हें कहीं छोड़कर नहीं जाऊंगा। और तुम्हें गांव की ज़मीन या जायदाद या फिर जो कुछ भी बेचने हैं बेच दो, उससे मुझे कोई लेना देना नहीं है। इतना सुनने के बाद सबके आँसू गिरने लगते हैं। मंजू की भाभी की आँखें भी नम हो जाती हैं। उन्हें एहसास हो गया कि रिश्तों से बड़ा पैसा नहीं होता है। कुछ ही दिनों के बाद रमेश अपना हर चीज़ ठीक करके मकान लेके और वहाँ का कमरा ठीक ठाक करके वहाँ पे गृहस्थी का सामान खरीद के रख के और मंजू को यहाँ से ले जाता है। मंजू अपना गृहस्थी अलग कर लेती है। मंजू और रमेश दोनों हँसी खुशी रहने लगते हैं, लेकिन दिन बीतता गया। कुछ दिनों के बाद मंजू को एक बच्चा हुआ। जब रमेश की माँ को यह पता चला कि मंजू मुझे पोता हुआ है तो रमेश की माँ रमेश के घर आ गई और अपनी बहू मंजू से माफ़ी मांगने लगी, क्योंकि उनको अपनी गलतियों का पश्चाताप होने लगा। मंजू की रीमा काफ़ी दिनों से बीमार थी, बीमार चल रही थी। उसकी देखभाल करने वाला कोई नहीं था। रीमा एक नौकर रखी थी अपनी देखभाल करने के लिए, लेकिन जो घर के लोग देखभाल कर लेंगे और जो और नौकर कहाँ से कर पाएगा। रीमा बहुत पश्चाताप के आग से जल रही थी, क्योंकि रीमा के पति भी नहीं थे। रीमा मंजू से बहुत माफ़ी मांग रही थी। मंजू ने बोला कि माँ जी, मैं आपसे कभी नाराज़ नहीं थी और ना ही कभी रहूँगी। तब रीमा बोलती है कि तुम्हारा दिल कितना बड़ा है जो कि एक बार में ही मुझे माफ़ कर दिया। रीमा रमेश और मंजू को बोलती है कि बेटा और बहू घर चलो। तब मंजू बोलती है कि हाँ रमेश घर चला जाए, लेकिन रमेश घर जाने को तैयार नहीं था। मंजू के बहुत ही कहने और मनाने पर, समझाने पर रमेश अपनी माँ को माफ़ किया और अपने घर लौट आया।
और हँसी खुशी अपने बच्चों के साथ रहने लगे।
फ्रेंड्स, कभी भी किसी के साथ भी कोई भी आपत्तिजनक और अपना अभिमान नहीं दिखाना चाहिए, अभिमान में नहीं रहना चाहिए। सास भी कभी बहू हुआ करती थी। सास का मतलब शासन नहीं होता है, सास माँ भी बन सकती है और बहू बेटी भी बन सकती है, लेकिन दोनों को सोच समझ कर चलना चाहिए और अपना घर चलाना चाहिए। दोस्तों, आप लोग का इस वीडियो के बारे में क्या कहना है मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। मेरा तो ये कहना है कि सास ही घर को चलाती है और सास ही घर को बनाती है, सास ही घर को बिगाड़ती है। मिलते हैं अगले।